हेलो दोस्तो, स्वागता आप सभी का सूपर मोटर्स UK में तो आप सबके बहुत सारे कमेंट और मैसेज आ रहे थे कि कार कहलोवा हमें टू विलर में भी कुछ दिखाओ तो आज वही टू विलर को कवर करने के लिए हम आ गए हैं स्वास्थिक ऑटो डिल्स हलदवानी में तो यहां आपको टू विलर में सभी टैप की गाड़िया देखने को मिल जाती है और यहां अगर आपको रेंट पे गाड़िया चीए तो आपको यहां रेंट पे भी गाड़िया प्रोवाइड हो जाती है अगर पहली गाली की बात करें तो यह हमें Hero Splendor देखने को मिल जाती है जो की 2022 model है और गाली की running की बात करें तो यह मात्र 90 km चली है और अगर गाली के ownership की बात करें तो यह आपको first owner देखने को मिलती है साथ ही अगर गाली के टायर की बात करें तो ये भी आपको काफी अच्छी कंडिशन और काफी अच्छी ग्रिप के साथ देखने को मिल जाते हैं अगर गाली के पिछले टायर की बात करें तो वो भी आपको काफी अच्छी ग्रिप के साथ देखने को मिल जाते हैं टायरिस में भी एक बार भी चेंज नहीं हुए है अगर गाली के प्रैस की बात करें तो इसका आस्किंग प्रैस 75,000 रुपे रखा है जो कि on table negotiable है अगली गाली की बात करें तो ये भी हमें Splendor देखने को मिलती है जो 2014 मॉडल है और अगर गाली की रणिंग की बात करें तो ये मातर 16,000 किलोमीटर चली है और अगर गाली के आस्किंग प्रैस की बात करें तो इसका आस्किंग प्रैस 32,000 रुपे रखा गया है जो कि on table negotiable है ये गाली भी आपको first honor देखने को मिलती है तो बड़ते हैं और अगर गाली की बात करें तो ये आपको 2018 मॉडल देखने को मिलती है और 7 गाली की रणिंग की बात करें तो ये 40,000 क्लोमीटर चली है बागी गाली की कंडिion आप देखी सकते है और ये गाली भी आपको first honor देखने को मिलती है गाली के price की बात करें तो इसका asking price 45,000 रुपे रखा है जो की on table negotiable है और गाली के tire आप देख सकते है अपनी screen पे आपको काफी अच्छी grip के साथ देखने को मिल जाते हैं गाली के tire भी अगर अपनी अगली गाली की बात करें तो ये hero की तरफ सानवारी super splendor आपको देखने को मि मिलती है और गाली के registration की बात करें तो UK 04 यानि इसमें आपको हलदवानी का number देखने को मिल जाता है और गाली के asking price की बात करें तो इसका asking price 45,000 रुपे रखा गया है जो की on table negotiable है बाकि आप हमारे channel के reference से जाते हैं तो आपको एक अच्छा खासा discount और इसमें देखने को मिल जो की red color में है गाली के model की बात करें तो ये आपको 2016 model देखने को मिलती है और गाली की running की बात करें तो ये गाली पे आपको first round देखने को मिलती है गाली के asking price की बात करें तो इसका asking price 42,000 रुपे रखा है जो की on table negotiable है तो ये भी काफी अच्छी डील दाती है आपके लिए तो बढ़ते हैं अपनी अगली गाली की तरफ जो की है बजाज की तरफ सायनवाली pulsar 150 अगर गाली के model की बात करें तो ये आपको 2010 model देखने को मिलती है लेकिन जैसी गाली की condition है तो गाली की condition को देखके लगता नहीं है कि ये 2010 model है और गाली की running की बात करें तो ये मातर 40,000 kilometer चली है जो की गाली की condition को देखके समझ में आ जाता है और ये गाली भी आपको first round देखने को मिलती है गाली के registration की बात करें तो UK04 हलदवानी का number इसमें आपको देखने को मिलता है और गाली के asking price की बात करें तो इसका asking price 32,000 रुपे रखा गया है जो की on table negotiable है बाकि अगर आप हमारे channel के reference आते हैं तो आपको इसमें एक अच्छा खाशा discount और देखने को मिल जाएगा तो बढ़ते हैं इसी के साथ अपनी अगली गाली की तरफ तो ये गाली रहने वाली हमारी tvs sports अगर गाली के model की बात करें तो ये आपको 2018 model देखने को मिलती है और अगर गाली के running की बात करें तो ये 36,000 km चली है और ये गाली भी आपको first honor ही देखने को मिलती है अगर गाली के registration की बात करें तो UK04 यानि हल्दवानी का registration इसमें आपको देखने को मिल जाता है तो हल्दवानी के भाई लोग इसको बिलकुल ले सकते हैं और अगर गाली के price की बात करें तो इसका asking price 40,000 उपए जो की on table negotiable है तो इसे के साथ बढ़ते हैं अगली गाली की तरफ जो की है हमारी CT 100 और अगर गाली के model की बात करें तो ये भी आपको 2018 model देखने को मिल जाती है और इसमें भी आपको UK04 हल्दवानी registration देखने को मिलता है और ये गाली भी आपको first honor ये गाली लेना चाह रहे थे जिनका काफी लंबा टूर रहता है रोज बाइक में इधर उदर जाना होता है तो वो लोग इस गाली को बिल्कुल ले सकते हैं क्योंकि ये गाली आपको एक अच्छा कासा mileage निकाल के दे देती है और अगर गाली के price की बात करें तो इसका asking price 40,000 उ जो कि on table, negotiable है बागी गाली की condition आप देखी सकते हो तो इस गाली को बिल्कुल आप ले सकते हो क्योंकि आपके लिए काफी अच्छी deal लेने वाली इस गाली में गाली आपको बिल्कुल sourm condition देखने को मिलती है ये टायर भी आप देख सकते हैं काफी अच्छी grip के साथ इसमे तो भी आपको काफी अच्छी ग्रिप के साथ गाड़ी के टायर देखने को मिल जाते हैं और अगर गाड़ी के मॉडल की बात करें तो ये 2016 मॉडल रहने वाली है और गाड़ी की रेनिंग की बात करें तो ये 40,000 किलोमेटर चली है और ये गाड़ी भी आपको फस्ट अनर देखने को मिलती है गाड़ी के प्रैस की बात करें तो इसका आस्किंग प्रैस 35,000 रुप है जो की ओन टेबल नेगोशियेबल है तो इसके साथ बढ़ते हैं अगली गाड़ी की तरफ जो के बजाज की तरफ साने वाली एवेंजर अगर गाड़ी के मॉडल की बात करें तो वे 2014 मॉडल रहने वाली है और गाड़ी की रुणिंग की बात करें तो वे मात्र 19,000 किलोमेटर चली है और ये गाली भी आपको first honor ही देखने को मिलती है तो जो भाई लोग bullet और avenger के सौकी ने वो इसकी deal बिल्कुल check out कर सकते हैं क्योंकि आपको ये काफी अच्छी deal मिलने वाली है क्योंकि गाली बहुत ही कम चली है और अगर गाली के price की बात करें तो इसका asking price 45,000 रुपे रखा गया है जो कि on table negotiable है गाली की condition आप देखे सकते हैं आपको काफी अच्छी condition में गाली देखने को मिल जाती है तो बढ़ते हैं अपनी अगली गाली की तरफ जो कि है hero की तरफ सानवाली super splendor गाली के model की बात करें तो यह आपको 2019 model देखने को मिलती है यह 2019 last December का model है तो आप इसे 2020 भी बोल सकते हैं अगर गाली के number की बात करें तो UK01 Almorra का इसमें आपको number देखने को मिल जाता है साथ ही गाली की running की बात करें तो यह 21,000 km चली है बाकि गाली की condition आप अपनी screen पे देखी सकते हैं अगर गाली के price की बात करें तो इसका asking price 60,000 रुपे रखा गया है जो की on table negotiable है आप आके कम करवा सकते हैं और गाली के tire आप देखी सकते हैं आपको किस condition में मिल रहे हैं तो बाड़ते हैं अपनी सबसे hot deal की तरफ तो यह गाली रहने वाली है हमारी KTM Duke जो आपको orange color में देखने को मिल जाती है गाली के tire आप देख सकते हैं काफी अच्छी condition में आपको गाली के tire भी देखने को मिल जाते हैं अगर गाली के model की बात करें तो 2019 model यह आपको देखने को मिलती है और यह गाली भी आपको first round देखने को मिलती है गाली की running की बात करें तो यह गाली मातर 16,000 km चली है और यह गाली भी UK04 यानि हल्दवानी का registration इस गाली में रहने वाला है तो हल्दवानी के भाई लोग इसको बिलकुल ले सकते है गाली आपको बिलकुल सोरूम कंडिशन देखने को मिलती है गाली में आपको कोई भी बड़ा dent या कोई भी scratch देखने को नहीं मिलते है क्योंकि गाली चली भी मातर 16,000 km है और अगर गाली के asking price की बात करें तो इसका asking price 1,25,000 रुपे रखा गया है जो की on table negotiable है तो ये भी काफ़ी अच्छी deal हो जाती है आपके लिए तो इसके साथ बढ़ते हैं अगली गाली की तरफ तो ये गाली रहने वाली हमारी TVS Sports अगर गाली के model की बात करें तो ये आपको 2018 model देखने को मिलती है और ये गाली आपको first owner देखने को मिलती है अगर गाली की running की बात करें तो ये गाली मातर 18,000 km चली है और अगर गाली के number की बात करें तो UK04 यानि कि ये भी आपको हलदवानी का ही नंबर देखने को मिलता है अगर गाड़ी के asking price की बात करें तो इसका asking price 32,000 रुपे रखा गया है जो कि on table, negotiable है तो ये भी काफी अच्छी deal बन जाती है आपके लिए इस deal को भी आप बिल्कुल check out कर सकते हैं क्योंकि गाड़ी की condition जो है वो काफी अच्छी आपको देखने को मिलती है without scratch आपको गाड़ी देखने को मिल जाती है तो इसके साथ बढ़ते अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो एक और मेस्टर हमें यहाँ देखने को मिल जाती है जो कि purple color में है अगर गाड़ी के model की बात करें तो यह आपको 2016 model देखने को मिलती है तो अगर गाड़ी के model की बात करें तो यह आपको 2016 model देखने को मिलती है और अगर गाड़ी की running की बात करें तो यह 33,000 km चली है और यह गाड़ी भी आपको first runner देखने को मिलती है और इसमें भी आपको UK04 हल्दवानी काई नंबर देखने को मिल जाता है अगर गाड़ी के asking price की बात करें तो इसका asking price 35,000 रुपे रखा गया है जो की on table negotiable है तो काफी अच्छी अच्छी deals यहां आपको देखने को मिल जाती है second yen गाड़ियों में इसके साथ बात करते हैं कि आपको यहां rent की गाड़िया किस rate में मिलती है तो बात आप rent की गाड़ियों की करते है अगर आप यहां से स्कूटी rent पे लेना चाते हैं तो आपको 800 रुपे पर डे का charge स्कूटी के लिए देना पड़ेगा और अगर Avenger आप यहां से लेना चाते हैं तो Avenger का पर डे का charge 1200 रुपे आपको पढ़ने वाला है और अगर आप बुलट लेते हैं यहां से तो आपको 1500 रुपे पर डे बुलट का charge देना होता है और साथ ही यहां कमिशन बेस पर गाड़ियां खरे दिया और बेची भी जाती है तो काफी अच्छी अच्छी डील्स आपको यहां देखने को मिल जाती है तो अगर आप एक second hand गाड़ी लेने का सोच रहें तो आप यहां जरूर विजिट करिए क्योंकि यहां आपको खापे अच्छी खाची डील्स देखने को मिल जाती है तो करते हैं आज की वीडियो को एप्रियेंड वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें